नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल यूट्यूब सहेली पूजा में। दोस्तों, आज मैं बहुत ही अच्छी टॉपिक पे बात करने वाली हूँ और कंटिन्यूअसली आपके कई सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि किस महीने में पेट के आकार को देख के समझा जा सकता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु लड़का है या फिर लड़की है। कई सारी महिलाओं के ये भी कमेंट है कि हमें पहले से लड़की है, हमें लड़का चाहिए और हमें लड़का है तो लड़की चाहिए। हमेशा आपकी कम्प्लीटली फैमिली करने के लिए आप लड़का लड़की दोनों की ही इच्छा रखते हैं। तो आज आपके सारे डाउट और मिथ इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं और किस महीने से आपको प्रिडिक्शन करना है कि आपके गर्भ में क्या पल रहा है, ये बहुत ही आसानी से आप अंदाज़ा लगा सकती हैं। आज का ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जो भी नए व्यूअर्स हो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना ताकि ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहे। फ्रेंड्स, आइए आज का नॉलेजेबल वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगी कि आपको कैसे ये पता लगाना है आपके पेट के आकार को देख के, और साथ ही साथ मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी क्योंकि मेरी दो बार pregnancy हो चुकी है, मैंने इन चीज़ों को बहुत बारीकी से और ध्यान से महसूस भी किया है, तो आपको एक सही अंदाज़ा, अनुमान और एक सही सटीक जानकारी मैं आपको दे पाऊंगी इस वीडियो के थ्रू। I really hope ये वीडियो आपको बहुत नॉलेजेबल लगेगी फ्रेंड्स। और इस वीडियो को बनाने का बिल्कुल भी ऐसा मोटिव नहीं है कि आप लड़का या लड़की में भेदभाव करें। हर किसी का एक इच्छा होता है, एज ए मदर आप pregnancy में सोचते ही हैं। अगर आपको पहले से बेटा है तो आपकी बेटी की इच्छा होती है, अगर आपको पहले से बेटी है तो बेटे की इच्छा होती है। तो आप अपनी जिज्ञासा को बहुत ही आसानी से शांत कर सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या होता है, जैसे ही आप pregnancy गेन कर लेती हैं, कंसीव कर लेती हैं, तो उसके बाद आपके पेट का आकार निकलना फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बिल्कुल भी शुरू नहीं होता है, यानी पहली, दूसरी और तीसरी तिमाही में आपको कब पेट निकलना स्टार्ट होता है। अगर इसमें दो कंडीशन होते हैं, अगर आपको फर्स्ट pregnancy है तो आपके पेट का आकार जल्दी नहीं बढ़ता है, because of this कि आपकी मांसपेशियां जो होती है वो थोड़ी टाइट होती है, तो आपका पेट जल्दी से बाहर नहीं आता है। ऐसी कंडीशन में कई सारी महिलाएं घबरा जाती हैं जो पहली बार प्रेग्नेंट होती हैं कि हमारा पेट बिल्कुल बेबी बम्प दिखाई नहीं दे रहा है तो बच्चा ठीक है या नहीं है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी फर्स्ट pregnancy है तो आपका पेट जो है थोड़ा लेट बाहर आता है, और अगर आपकी सेकेंड pregnancy है तो आपको बहुत ही जल्दी आपका पेट बड़ा दिखाई देने लगेगा। और ये कब होगा, सेकेंड ट्राइमेस्टर में, यानी जब आप साढ़े चार महीने के प्रेग्नेंट हो जाएंगे तब आपका बेबी बम्प नजर आने लगता है और उसी समय से आपको प्रिडिक्शन भी करने में आसानी मिलेगी। तो मैं यही सजेशन दूंगी कि पाँचवें या छठे महीने में आप प्रिडिक्ट करेंगे तो बहुत ईजिली समझ पाएंगे। अगर छठे महीने तक भी आपके पेट का आकार बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं दिखता है, जैसे कि जो पतली महिलाएं होती हैं उनका पेट का बेबी बम्प का आकार बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं है सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी, तो अगर ऐसी कंडीशन है तो आपको थर्ड ट्राइमेस्टर तक का वेट करना चाहिए, यानी सातवें महीने में आप ये प्रिडिक्शन को करेंगे, ऐसा फील करेंगे तो फिर ज़्यादा आसानी से ये समझ पाएंगे, अंदाज़ा लगा पाएंगे। तो चलिए अभी आप जानने की कोशिश करते हैं कि क्या आकार होता है, क्या बेबी बम्प शेप होता है जब एक गर्भ में बेटा पैदा होता है। तो ऐसी बहुत सारी धारणाएं हैं, मान्यताएं हैं जो बड़े बुजुर्ग के द्वारा बताई गई है, बड़ी प्राचीन मान्यताएं हैं। उसके बेस पे अगर आपका पेट का आकार अंडाकार है, यानी कि बिल्कुल ऊपर से सपाट उठा हुआ है, ठीक है, जस्ट आपके ब्रेस्ट के नीचे से बिल्कुल ऐसे फ्लैट है, तो आपने बेबी गर्ल कंसीव की हुई है। ये BABY BOY का SYMPTOMS नहीं होता है, साइन नहीं होता है। ऐसा आकार जो बेबी बम्प होता है उसमें गर्भ में लड़कियां ही होती हैं, ये ज़्यादातर अमूमन देखा गया है। और फ्रेंड्स, अगर आपका बेबी बम्प का आकार थोड़ा नीचे की तरफ झुका हुआ है, बिल्कुल गोलू मोलू सा है और ऐसा सपाट नहीं है, नीचे की तरफ झुका हुआ है, अगेन मैं बताना चाहूँगी, तो बिल्कुल गोल है बॉल की तरह, तो ऐसी कंडीशन में बेटा ही होता है फ्रेंड्स। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर महिला के साथ हो, क्योंकि आपकी बॉडी टाइप अलग-अलग होती है, वेरिएट करती है और बॉडी टाइप पे भी डिपेंड करता है कि आपका बेबी बम्प किस प्रकार का है। लेकिन जो मान्यताएं हैं, जो ज़्यादातर देखी गई हैं, वो बिल्कुल ऐसा ही है फ्रेंड्स कि अगर ऊपर के तरफ से नीचे की तरफ गया हुआ आपका बेबी बम्प है, जैसा कि फोटोज़ भी मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ, तो इसमें बेबी गर्ल के चांसेस ज़्यादा होते हैं और अगर बिल्कुल गोल है, नीचे की तरफ झुका हुआ, तो ये BABY BOY का लक्षण होते हैं फ्रेंड्स। अब मैं आपको बताती हूँ पर्सनल एक्सपीरियंस, मुझ पे ये कितना सही साबित हुआ है, तभी तो आप समझ पाएंगे कि वीडियो सही है या नहीं है। तो फ्रेंड्स, मेरे कंडीशन में दोनों ही जगह, जब मैं दो बार प्रेग्नेंट हुई थी, दोनों ही टाइम मेरा जो बेबी बम्प था वो ऊपर से नीचे की तरफ था, बिल्कुल अंडेकार के शेप में था और बहुत ज़्यादा बड़ा दिखाई देता था। जब बे, बे, बेटी होती है तो बेबी बम्प आपका काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है, ये भी मैंने फील किया है। मेरी दो बेटियां हैं और दोनों टाइम मुझे सेम ही कंडीशन था। नौवें महीने में, आठवें महीने में मैंने ऐसा फील किया था कि मेरा बेबी बम्प ऊपर से नीचे की तरफ है और बिल्कुल बड़ा बड़ा सा दिखाई दे रहा है, मुझे बेबी गर्ल हुई है। और BABY BOY के कंडीशन में मैंने जिनका भी एक्सपीरियंस लेना चाहा, उन्होंने यही कहा कि पेट जो है सिमटा होता है, बिल्कुल गोल तरीके का होता है और नीचे की तरफ झुका होता है, तो BABY BOY होता है। लेकिन फ्रेंड्स, फिर भी ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं है, इसको आप एक फन एक्टिविटी के जैसे ही लेना। और फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है अगेन कि हर बॉडी टाइप में ऐसी ही कंडीशन हो। कई महिलाएं काफ़ी ज़्यादा मोटी होती हैं, कई महिलाएं ज़्यादा ज़्यादा पतली होती हैं, तो उनके जो टमी एरिया पे है फैट हमेशा डिपॉजिट होता है, जो मोटी महिलाएं होती हैं, तो उनका बेबी बम्प का आकार थोड़ा वेरिएट भी कर सकता है। तो फ्रेंड्स, I really hope कि ये वीडियो आपको बहुत नॉलेजेबल लगी होगी। ज़रूर लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में, ताकि सही जानकारी और भी अधिक लोगों तक पहुँच पाए। और चैनल पर नए हो यार तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना फ्रेंड्स। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। और अगर आप कोई भी इस वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपकी क्वेरी है, तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त फ्रेंड्स, फिर नेक्स्ट टाइम मुलाकात होगी नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।